इस वीडियो में हम बात करेंगे Bhartiya Nagrik Suraksha Sanhita के सेक्शन 6 के बारे में। सेक्शन 6 चैप्टर 2 में डिफाइन किया गया है और चैप्टर 2 बात करता है constitution of criminal courts and offences. यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसका चैप्टर 4, जिसमें कि नीति निदेशक सिद्धांत बताए गए हैं, इन नीति निदेशक सिद्धांतों के अंतर्गत हमारी कार्यपालिका और हमारी न्यायपालिका को अलग-अलग करने के बारे में बात की गई है। तो उसी वजह से Bhartiya Nagrik Suraksha Sanhita में कही गई बात को एग्जीक्यूट करने के लिए इसे दो तरह के कोर्ट्स में डिवाइड किया जाता है। पहला तो है जुडिशियल मजिस्ट्रेट का कोर्ट और दूसरा है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का कोर्ट, जिसमें कि जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट होंगे उसे राज्य के हाई कोर्ट के द्वारा और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को स्टेट के रूल के द्वारा कंट्रोल किया जाएगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सेक्शन 6 की, जो कि बात करता है क्लासेस ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स की, यानी कि क्रिमिनल कोर्ट्स जो होंगे वो किस किस तरह के हो सकते हैं। इस धारा के अंतर्गत क्रिमिनल कोर्ट्स का पुनर्गठन किया गया है। इसमें पुरानी संहिता में जो प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट थे उनकी जगह मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ने ले ली है और इसमें थर्ड ग्रेड मजिस्ट्रेट को भी जगह दी गई है। तो इस तरह से जो हमारी इंडियन कोर्ट्स होंगी वो एक ऐसी जगह को डिनोट करती हैं जहां पर कोई भी पक्षकार जिनके बीच में कोई विवाद पैदा हो जाता है उनकी सुनवाई के पश्चात उन पर निर्णय दिया जाता है, उन्हीं को हम कोर्ट कहते हैं। तो इस तरह से कोर्ट का गठन उन व्यक्तियों से मिलकर होता है जो कि जुडिशियल काम करते हैं और पार्टीज के बीच में होने वाले डिस्प्यूट को सुलझाने के लिए कानून का सहारा लेकर उन मैटर्स को सुलझाते हैं। तो इस सेक्शन के अंतर्गत जिन क्रिमिनल कोर्ट्स का गठन किया गया है वो इस तरह से हैं। पहला तो है सेशन कोर्ट, दूसरा है जुडिशियल मजिस्ट्रेट की कोर्ट जिसके अंतर्गत फर्स्ट ग्रेड मजिस्ट्रेट और सेकंड ग्रेड मजिस्ट्रेट को शामिल किया जाता है, और फर्स्ट ग्रेड मजिस्ट्रेट के इक्विवेलेंट ही मेट्रोपॉलिटन की कोर्ट भी होगी जिसे हम एमएम की कोर्ट कहेंगे। और अगला है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की कोर्ट। इसके अलावा और भी बहुत सारी कोर्ट एग्जिस्ट करेंगी जैसे कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की कोर्ट, स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट की कोर्ट, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की कोर्ट, स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की कोर्ट, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की कोर्ट और इसी के अंतर्गत आएंगी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और सब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की कोर्ट और स्पेशल एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की कोर्ट। तो ये कुछ क्रिमिनल कोर्ट्स होंगी जो कि स्टेट के द्वारा भारत में बनाई जाएंगी और उसमें क्रिमिनल केसेस की सुनवाई की जाएगी। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इसके अगले सेक्शन के साथ मैं आपसे अगली वीडियो में मिलूंगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।